तो बात यह है कि हमारी नियत है ही नहीं कि हम किसी चीज को पॉलिश किया जाए अगर आपकी सोच यह है कि मैं इश्वयर ऐसे शादी करूँ और वहां से बड़ा नेग परहेज बार बच्चा पैदा हो ते कभी भी नहीं हो सकता तो आपको पहले नियत भी ठीक करनी नहीं है कि बड़ा ना तु इत्सकÂ खट्ञा अदमी है किसी की भी मा भैन बेटी में बोलता अचा त्छोड़े शाहीद अफ्रीदी और उमर खुल्टालिम जा है जा रहत है न यह कोई हया होती है आपकी तो बेटी आंय शाहीद अचैना आपकी तो बीटी कितनी बेटी किया है तो जो मैं घौर से सुना के रजाक ने तो ये कहा था तो मुझे बड़ा वो जीब सा लगा किया कमान यार अभी मैसिज करूंगा के सॉरी नियार आए के बारे में यार तू पाकिस्तान का एक्स करेक्टर है एक्स करेक्टर तुम लोग कहां से पड़े हो यह क्या सोच यह क्या जाहलियत है यार अगर अब्दुलर्जा के फादर अब्दुलर्जा के बारे में अच्छी उमीद लगाते हैं तो आज अब्दुलर्जा की शकल में ऐसा नमूना पाकिस्तान लोगों के सामने नहीं आना था सब की इजते साजी है ना यार एक एक फीमेल का नाम लेकर कभी भी ऐसी कोई बात नहीं होनी चाहिए एंड रेकिग्नाइजडेबल फीमेल बिल्कुल भी बात नहीं होनी चाहिए क्या मजबूरी हो सकती है औरत की यह मां ब्यकोरत होड़ यह तेरी बेर भी आखहु आधियु और करें वे एक हुरत है और अनहीं करने वान द लानत तेरी सोच पेलान Mick Detamakt कर देश्म कि यार कुछ श्रम कर तो यूस्फ भो ऐसा है ना कि जब आप कर जाते है तो आप रिएलास करें वहार रजक ने बात किया मुझे समझ नहीं मैं वैसी हसना मुझा पता है कि एसके आप माई के कोई यूप ना कोई बात किनी है जिसके जुकतों का बहुत शुक है आप यकिन करें महाँ पर लोग भी हसने सारे मैं घर आके आया हूं तो मुझे किसी ने क्लिप शेयर की कि उसने बात की ही किया है तो मैं गौर से सुना कि रजाक ने तो ये का था मैं ऐसी हसने लग था तो मुझे बड़ा वो अजीब सा लगा किया कि यार कम आन यार अभी निदाक को बल्के मैसेज करूँगा कि सॉरी करें सबसे बड़ा गलत मजाख था इस तरह का मजाख नहीं होना चाहिए बदकुल जी जा यो शायल हमने सब्सकी अजरे खुए वाकिछ सही बात है इसान नहीं मैरे सारे कोई भी भी विल्म हैं किसी भी मुलक से तलोक हो फॉ अमसबव हम सब इसतेसान thee याव और एक एक फीमिल का नाम लेकर रर कभी भी ऐसे कोई नहीं होनी चाहिए और रेकिनाइसडेबल फीमेल सो बहुत कुछ बहुत नहीं होनी चाहिए मेरा चाहिए घ्लाद से सब ऐस बात को गुजराके यहां किसी कूपी देश्टीम करना काक पुछु में कर भा सकते हैं कोई स्टेट्मेंट ज्यादा नहीं देनी बाकी नॉर्मल्ल लायफ में बोले इसके मेरा कहन उसकूंग गोए इसके अफ्रजात रिजाता है, कही न कहीं कर जाता है इसका कर जाता है वो बस बोफ रोखना हम पढ़ें और इसको चैनल पर ऐसे बिठाते है टीयार पी के लिए जाहिल ना खुंदा इलिटरेट क्रिकिट में भी इलिटरेट जिंदगी में भी इलिटरेट और अज़ाइब परसन भी एक इंताई जाहिल आदमी धर्ती वे बोज है जिसका नाम है अब्दुर्जार कोई शर्म कोई ह घटिया ही रहता है उसको आप जो मर्जी कर ले वो घटिया पान उसके अंदर का ख़तम नहीं हो सकता और ये एक ऐसी औरत से एश्वरिया राये से शादी करेंगे तो ये एक अच्छी उनाद की कैसे और मैं देखें ये तो चाहिल है ये तो समय में आता है कि ये किस तरह का इंसान है क्या धरती पे ये बोज है कितना पतकिरदार है हमें तो सारा पता है इसे भूल गया दिदार जो नर्किस डांसन थी नर्किस की बैर दी मशूरे जमाना ये उसके पीछे चिले काटता था तो जो उससे उलाद होती वो बाकिरदार होती बाहया होती ये जुरूरी नहीं है क्या मजबूरी हो सकती है औरत की ये तुझे पता है तेरी मां भी एक औरत है तेरी बहर भी एक औरत है और अल्ला नहां करें तेरे घर बेटी हुई वो वो भी एक औरत ही है लानत है तेरी सोच पे लानत है तेरे किरदार पे लानत है तेरी पिदाइश पे यार कु हया होती है यार आपकी तो बेटी हैं शायद अफ्रीदी साँ कितनी बेटी हैं आपकी यार इस तरह की बात पर आप ताली में जा रहे हैं किया वह मजूद है क्या इस वरी राय को आप देखा एक गलत काम करते और अगर देखा तो फिर बताए तो यह तो उपर वाला हमारे इ तो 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 तुझे पैदा किया था अब तू भी अपने दिखाएगा लोगों को अपनी को स्टेंगे घडिया मा की पिदाई जाए जो ऐसी कभी कुछ कभी कुछ वो दिदार यो थी वो क्या धुल गया थी है उसका बारे में क्या कहेगा अगर उससे तेरी उलाद होती तो बा बू आने लगी है इतने बदनसल है बदकरदार बहरत किसम के ये लोग है मतलब अफसोस होता है मुझे अब आप देखो अब दो रजाक मतलब इतनी बहरत तरीन बात इतनी गटिया तरीन बात निश्वरिये राए के बारे में यार तू पाकिस्तान का एक्स करेक्टर है या यार एक्स करेक्टर हो तुम लोग कहां से पड़े हो ये क्या सोच है ये क्या जालियत है यार आप दुनिया को देखो मतलब दुनिया कहां से कहां पोच गी है और हमारे पाकिस्तान के कुछ एक्स करेक्टर पस्ती की जालियत की नीचे से नीचे जाते जा रहे मतलब इतनी गटिया तरीन बात अब कैसे कर सकते हो या आप अपनी मा बेंटी का बत þाए क्या आप किसी के बारे में इस तरह की बिक्वास कर रहे हैं उमरु तालियंगे आ בץट्टेशन नहीं धी है अब आप imagine करो, यह level है इसकी education का, woman character को उसके मुँपे कहता है और PCP ने कोई action नहीं लिया, पाकिस्तान की एवाम जागी नहीं है पाकिस्तान का media जागा नहीं है, क्योंकि जाहलियत बरी हुई है ना अगर जाहलियत ना होती तो आप उसके remarks पे कुछ बोलते है आप लोग समझो, हमारी माँ, बेटी, दो पटे में, पर्दे में, बुर्के में वो बहुत बाक साफ होगी है, तो वो इंडिया वाले हिंदू, इश्वरियर आए, वो ऐसी है यह mentality हराब है, यह जो mentality हमसले है ना, कि हमारी बस गर में है, वो साफ साफ है और जो बाइर है, वो सारी है, यह जही तो गंदी mentality है खुद इस से अपना character पूछ रहा है, खुद यह पास में वो एक dancer है, उसके पीछे गुमता फिरता रहा है कि मेरी इस से शादी हो जाए, नाम मेरे से दिदार dancer कि मेरे से शादी हो जाए, तो वहां से क्या नेग पाक साफ बच्चे होने थे, क्या तुम्हें अपना पता है, तुम नेग पाक साफ बच्चे होने थे